इस वीडियो में मैं आपसे बात करूँगा राजिस्थान के बने 19 नए जिलो को याद कने की ट्रिक देखो सबसे पहले तो आपको बता दिया जाता है अगर आपन एक बार 19 के 19 जिले देख लेते हैं फिर अगर अगर आपन को कोई पूछे के 20 से कौन सा जिला बना तो हम बता सकते हैं 20 से बाल उत्रा है ब्यावर है और अगर ऐसे ही पूछ लिया जाए कि 19 के 19 जिलो के नाम बोलो तो आपन को याद नहीं रहता है आपने यूटूबर या फिर और भी अन्य जिगह देखे होंगे कि बड़े-बड़े सेंटेंस से याद करवाते हैं कि आप इस तरह से याद कर सकते हैं अगर हमें वो sentence याद होता तो हम जिले याद क्यों नहीं कर लेते इसलिए मैं थोड़ी आपके लिए जो trick है वो अलग लेके आया हूँ sort है और बस आपको पता होना चाहिए एक बार आपने 19 जिले देख ली तो आपको ये तो पता हो जाएगा कि C से या B से या A से कौन-कौन से जिले बने तो trick बताने से पहले अगर आपको हमारी trick पसंद आए तो वीडियो को like करें चैनल जरूर subscribe करें क्योंकि आपको इस channel पर daily राजिस्थान के नए नए जिलो से समन्दिद mathpon question देखने को बलता है तो नए जिलो को याद कने के trick 19 के 19 चो नए जिले बने है उन्हें आप सिरफ इस trick से याद करो के तीन बार KDS और अब FB को करो good night यानि कि आपको KDS से ये तीन बार लिखना होगा बस इतनी से याद रखना है फिर आपको FB को क्या कर देना है good night अब कैसे मैं बताता हूँ तो सबसे पहले आप KDS को तीन बार लिखोगे तो पहले के का मतलब आप कैकड़ी रख दो या फिर और कोई दूसरा के से जिला हो रख दो उसके बाद D से आप रख सकते हो D डूआना कूचामन रख दो या D रख दो या D दूदू रख दो देखो एक बार आपको जब पता हो जाता 19 के 19 चिले कौन कौन से है तो आप उसको याद कर सकते हो इस तरह से सोट से आपको पता चल जाएगा भई D से या B से या A से कौन सा जिला बना था लेकिन अभी ऐसे बिना ट्रिक से आपको 19 के 19 चिलो का नाम पूछा जाए तो साइद आप ना बता पाओ उसके बाद S से आपको पूछा जाए तो आपको पता है S साचोर बना था सलूंबर बना था तो आप S से सलूंबर लिख लो याँपर फिर वापस आपको मैंने का KDS तीन वार लिखना है फिर वापस के से कौन सा लिखोगे कोट पुतली बैरोड क्यूंकि आपको पता के से तीन जिले बने है के से कितने जिले बने है तीन जिले बने है एक आपका बना है कैकडी एक बना कोट पुतली बहरूड और एक बना एक खैरतर तो अब आप के से क्या याद रखोगे कोट पुतली बहरूड उसके बाद D से आप याद रख सकते हो D क्योंकि D से भी आपके कितने जिले बने तीन बने थे एक D, एक D डोना कुचामन और एक दूदू और उसके बाद आप याद रखोगे S से S से आप याद रखो इस बार सहापूरा क्योंकि S से भी तीन जिले बने सलूमबन, साचोर और सापूरा उसके बाद वापस से आप KDS मेंने का तीन बार लिखना तो वापस से आपने KDS लिखा इस बार के A में खेर तलती जारा लिख लिए, D में दूदू लिख लिख लिए और S में साचोर लिख लिख लिए यानि कि K, D, S अक्सर से आपके तीन तीन जिले बने हैं K से कौन-कौन से बना? कैकडी, कोट-पुतली बैरोर, खेर तलती जारा D से कौन से बना? डीडोना कुचामन, डीग, दू-दू और S से कौन सा बना? सलूंबर, साचोर और सापुरा ये याद रखने के बाद मैंने ट्रिक क्या बताई अब F, B को कव गुड़ नाइट तो अब मैं A, B, A से आता अनूबगड जिला आपको पता A से सिर्फ एकी जिला बना है अनूबगड उसके बाद B से आपको मालूम है दो जिले बने हैं एक बालोत्रा और एक ब्यावर तो इस बार अब मैं A, B मैं आप लिख लो बालोत्रा और उसके बाद F, B मैं आपका F का हो जाएगा एक जिला है F से वो कौन सा है? फलो दी और उसके बाद वापस से B आया तो पहले बालोत्रा लिख लिए तो इस बार आप ब्यावर लिख लो या भाली पहले ब्यावर लिखो या बालोत्रा लिखो आपकी मर्जी उसके बाद उसको क्या करना है? गुड नाइट तो जी एन गुड नाइट का सौर्ट होता है जी एनी गंगापूर सिटी याद रख सकते हो और एन मतलब हो गया नीम का थाना ये तो हो गया आपके पंदरा जिले अब पीछे चार जिले तो आपको पताईए जाइपूर जोधपूर को टेकोड़े करके बनाए गए है जो कि जाइपूर ग्रामेड जाइपूर और जोधपूर और जोधपूर ग्रामेड ये तो आपको ऐसे याद रहा जाएँगे तो ये थे 19 जिलो की ट्रिक आपको ट्रिक कैसे लगी हमें comment box में जरूर बताए क्योंकि बाकी ट्रिक होती है बहुत जो कि बड़े बड़े sentence से याद करवाते हैं अगर आप sentence से याद करते तो इससे अच्छा 19 को 19 जिले ही याद कर लो इसलिए मैंने आपके लिए 100 ट्रिक लाया हूँ उसके बाद D से तीन है डीडो ना कुछमन डीग दूदू उसके बाद आपका S आता है S से भी तीन है सलूंबर साचोट साहपुरा इसलिए मैंने तीन बार के डीएस लिखा है अब F B Koko Good Night तो अब मैं A से यह की अनुबगाड B से दू है आपको पता एक बालोतरा इक ब्यावर तो आप एक बार में B में ब्यावर लिखो एक बार में ब्यावर और एक दूसरी में बालोतरा लिखो उसके बाद F है तो F का मतलब क्या है आपको पता है? फलो दी डेली नए जिलो से समझ दिद मैठ पून किशन देखने को मिलते